हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल the AVZ ACADEMY में। और आज की वीडियो मैंने स्पेशली बनाई है nios ओपन बोर्ड के 12वीं क्लास के स्टूडेंट्स के लिए। प्यारे बच्चों, अगर आप nios ओपन बोर्ड के 12वीं क्लास के स्टूडेंट्स हैं, सब्जेक्ट ले रखा है data entry operation वोकेशनल, जिसका पेपर कोड है 632 और सर्च कर रहे थे इसका Syllabus, तो भाई आप लोगों के लिए मैं फुल Syllabus लेकर आ गया हूं, जिससे कि आप लोगों को ये पता चल जाएगा कि एक्चुअल में आपको पढ़ना क्या है और छोड़ना क्या है। प्यारे बच्चों, ये Syllabus आप लोगों के सामने है, आप इसे देख लें। और Syllabus के अकॉर्डिंग मैंने आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी तैयार कर दिए हैं, हिंदी मीडियम में भी और इंग्लिश मीडियम में भी। तो आप जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर पहले तो भाई आप ये Syllabus डाउनलोड कर लें और उसके बाद इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इस सब्जेक्ट के हिंदी और इंग्लिश मीडियम के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी तैयार कर दिए हैं, आप उसे डाउनलोड कर लें। और आप लोगों को मैं बता दूं, उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के अलावा आप लोगों को एक भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो यहां पर आप देख पाएंगे टोटल 10 चैप्टर्स हैं। पहला है आपका बेसिक कंप्यूटिंग, जिसके अंदर आप लोगों को ये टॉपिक दे रखे हैं और इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहां पर आप देख पाएंगे ऑपरेटिंग सिस्टम। तीसरा आपका चैप्टर है basic of word processing, format, formatting documents, mail merge. उसके बाद यहां पर आप चैप्टर नंबर 6 देखेंगे, बेसिक ऑफ स्प्रेडशीट यानी कि एक्सेल की बात की गई है, फॉर्मेटिंग ऑफ वर्कशीट, उसके बाद फॉर्मूला, फंक्शन, चार्ट्स, उसके बाद एमएस पावर पॉइंट यानी कि प्रेजेंटेशन बनाना और थोड़ी बहुत जानकारी इंटरनेट की। तो टोटल 10 चैप्टर्स आप लोगों के वोकेशनल सब्जेक्ट के अंदर आ रहे हैं, यानी कि जो आपका सब्जेक्ट है 632 Data Entry Operation, उसको अंदर जो है आपको आ, ये जो है चैप्टर्स आपको कवर करने हैं। तो आप पहले तो Syllabus डाउनलोड कर लें और इसी वीडियो के नीचे जो मैंने आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए हैं आप उनको देखकर अपने सब्जेक्ट की तैयारी कर लें। और अगर आप लोगों को इसी तरीके से किसी दूसरे सब्जेक्ट की तैयारी करनी है, किसी दूसरे सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, Syllabus या कुछ भी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके से फ्री पीडीएफ का लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा। और अगर आप लोगों को अच्छे से तैयारी करनी है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपने चैनल का जो telegram Channel का जो लिंक है वो दे रखा है, आप उसे ज्वाइन कर लें। व्हाट्सएप ग्रुप का ज्वाइन लिंक दे रखा है, उसको ज्वाइन कर लें। अपने फेसबुक चैनल का लिंक दे रखा है, आप उसे ज्वाइन कर लें। और जो है इंस्टाग्राम पर जो है आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, आपका दिन शुभ हो, आपका पेपर अच्छे से हो जाए और आप सभी बच्चे अच्छे नंबरों से पास हो जाएं, ऐसी मैं कामना करता हूं। Thank you for watching my video.